Hello friends, मेरा नाम सी ए राजेंद्र अरोड़ा है और दोस्तों आज हम बात करेंगे गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी के ऊपर, जीटीए के ऊपर। दोस्तों जब से जीएसटी आया तब से इसके ऊपर बहुत सारी बातें हुई, बहुत सारे मूवमेंट भी हुई इसके कानून में, बहुत सारे चेंजेस भी आए, बहुत सारी एग्जेम्पशंस भी मिली, बहुत सारे टैक्स रेट्स का पाँच से बारह भी हुआ काफ़ी बार। सर्विस टैक्स में भी जीटीए की जो सर्विसेज थी वो इसी तरह से टर्मोइल में थी, क्योंकि जीटीए जो है वो एक बैकबोन ऑफ the economy है, transportation of goods by road. तो जो गुड्स हैं जो वो रोड से ट्रांसपोर्ट जब होते हैं तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट करते हैं। अब सिचुएशन पहले भी सर्विस टैक्स में रिवर्स चार्ज में होता था और जीएसटी में भी नोटिफिकेशन तेरह बटे दो हजार सत्रह सेंट्रल टैक्स रेट में इसको रिवर्स चार्ज में डाल दिया। जीटीए कौन होता है? जीटीए वो होता है जो कंसाइनमेंट नोट इशू करता है। जो कंसाइनमेंट नोट इशू नहीं करता वो जीटीए नहीं है। अगर वो जीटीए नहीं है तो वो रिवर्स चार्ज में नहीं आएगा। तो ध्यान रखना है कि अगर आप बिजनेस यूजर हैं, आप बिजनेस रेसिपिएंट हैं, तो तभी जीएसटी आपने रिवर्स चार्ज में पे करना है कि जब आपको कंसाइनमेंट नोट इशू होता है। सारे जीटीए जब भी सप्लायर होंगे, जितने भी फैक्ट्रीज, जितने भी रजिस्टर्ड पर्सन, जितने भी सोसाइटीज, जो भी रेसिपिएंट होगा वो जीटीए की सर्विसेज जो भी लेगा रिवर्स चार्ज में पे करेगा। इसके ऊपर रेट ऑफ टैक्स आता है पांच परसेंट। जब जीटीए पांच परसेंट रिवर्स चार्ज लगाता है, जीटीए मतलब जीटीए जो बिल करता है उसके ऊपर टैक्स नहीं लगाता और नीचे लिख देता है कि payment to be made, G S T to be made, paid under reverse charge. Recipient को उसका पांच परसेंट का जीएसटी पे करना होता है। जैसे वो रेसिपिएंट उस पांच परसेंट का जीएसटी पे करता है उसका उसको क्रेडिट मिल जाता है। लेकिन जो रिवर्स चार्ज में जीटीए अपनी आउटवर्ड सप्लाईज देता है उसको किसी भी इनपुट इनवर्ड सप्लाईज का क्रेडिट नहीं मिलता, ना इनपुट का, इनपुट सर्विसेज का, ना कैपिटल गुड्स का। लेकिन एक रेट और फैसिलिटी दी गई कि बारह परसेंट रेट भी आप चार्ज कर सकते हो जीटीए को, वो फॉरवर्ड चार्ज में। उन्होंने कहा कि आप अगर फॉरवर्ड चार्ज करना चाहते हैं तो बारह परसेंट रेट चार्ज कीजिए अपने सप्लाई, अपने रेसिपिएंट को, और जितनी भी इनवर्ड सप्लाईज हैं, जो भी इनपुट्स हैं, इनपुट सर्विसेज हैं और कैपिटल गुड्स हैं, उनके ऊपर क्रेडिट ले लीजिए। अगला सवाल ये आता है कि क्या पांच से बारह रेट चेंज हो सकता है या बारह से पांच? जी हाँ, अगर जीटीए चार्ज चेंज करना चाहे तो पांच से बारह चेंज कर सकता है, लेकिन बारह से पांच वो नहीं कर सकता। रिवर्स से फॉरवर्ड में कर सकता है, लेकिन एक बार फॉरवर्ड में आने के बाद वो रिवर्स में नहीं कर सकता। एक जीएसटीआईएन है, मान लीजिए दिल्ली में कोई जीटीए है, कुछ ट्रांजेक्शन्स पे वो पांच परसेंट रिवर्स चार्ज में टैक्स पे करना चाहता है और कुछ ट्रांजेक्शन्स पे बारह परसेंट फॉरवर्ड चार्ज में, क्या वो कर सकता है? जी नहीं, आंसर is no, नहीं कर सकता। एक जीएसटीआईएन पर उसको एक ही तरह की स्कीम लगानी होगी। लेकिन अगर उसके दो जीएसटीआईएन है, एक दिल्ली में और एक कोलकाता में, तो दिल्ली में वो रिवर्स चार्ज लगा ले और कोलकाता में फॉरवर्ड चार्ज लगा ले। दिल्ली में रिवर्स चार्ज लगाने पर उसका जो भी इनपुट होगा अवेलेबल नहीं होगा, कोलकाता में फॉरवर्ड चार्ज लगाने पर जो भी इनपुट होगा अवेलेबल होगा। अगला सवाल ये आता है कि क्या अब जब G T A non business users को सर्विसेज देता है तो क्या उसको रिवर्स चार्ज पे करना है या फॉरवर्ड चार्ज पे करना है? नॉन बिजनेस यूजर्स को जो भी सर्विसेज जीटीए देता है वो एग्जेम्प्ट है। उसे कैसे पता चलेगा कि ये सर्विस रेसिपिएंट जो है वो नॉन बिजनेस यूजर है? अगर सर्विस रेसिपिएंट अपना जीएसटी नंबर नहीं देता, जीएसटीआईएन नहीं देता, तो उसे वो safely non business user assume कर सकता और उसके ऊपर कोई टैक्स लगाने की उसको जरूरत नहीं है। उसके बाद आती है बात, अगर मान लीजिए जीटीए जो है उसके पास सौ ट्रक है, अस्सी ट्रक के लिए तो वो कंसाइनमेंट नोट इशू कर देता है, लेकिन बाकी बीस जो ट्रक्स हैं उसके पास, वो क्या करता है कि किसी दूसरे जीटीए को हायर पर दे देता है। उन बीस ट्रक के लिए वो कंसाइनमेंट नोट इशू नहीं करता। इसका मतलब ये हो गया कि उन बीस ट्रक्स के लिए वो जीटीए नहीं है, और दूसरा जीटीए जो उस व्यक्ति से हायर पर ले रहा है ट्रक्स, उस पर्टिकुलर सर्विस को एग्जेम्प्ट किया गया है। मतलब ये हुआ कि अगर कोई भी जीटीए किसी ट्रक ऑनर से ट्रक हायर पर लेता है तो जो ट्रक ऑनर है उसको कोई भी टैक्स चार्ज करने की जरूरत नहीं है, रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये जो जीटीए है जिसके अस्सी ट्रक तो कंसाइनमेंट नोट पे जा रहे हैं और बीस एज it is जा रहे हैं, ऐसे ही जा रहे हैं, कंसाइनमेंट नोट इशू नहीं कर रहा, तो उसको उसके ऊपर कोई भी टैक्स चार्ज ना रिवर्स ना फॉरवर्ड में लगाने की जरूरत है। अगला सवाल ये आता है कि क्या जब जीटीए रिवर्स चार्ज में टैक्स पे करता है, चार्ज करता है, तो क्या उसकी जिम्मेदारी इंश्योर करना टैक्स पे हुआ नहीं हुआ? उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। उसने बिल पर लिख दिया कि the tax is to be paid under reverse charge, it is responsibility of the recipient to pay tax and take credit. अब क्या हुआ कि मान लीजिए जीटीए एक और जीटीए सर्विसेज तो दे रहा है, साथ में स्टोरेज सर्विसेज भी दे रहा है। अब क्या है, बहुत बड़ी समस्या है दोस्तों। एक सर्विस उसकी रिवर्स चार्ज में, अगर फॉरवर्ड में लगाए then situation different है। जीटीए सर्विस वो रिवर्स चार्ज में है, लेकिन जो स्टोरेज सर्विसेज है वो फॉरवर्ड चार्ज में है। तो सेक्शन सत्रह देखना पड़ेगा। यहां पर जो जीटीए सर्विस है, सेक्शन सत्रह में स्पेसिफिकली लिखा है कि अगर कोई भी इनवर्ड, कोई भी आउटवर्ड सप्लाई है जो कि रिवर्स चार्ज में जिसके ऊपर टैक्स पेबल है, उसको एग्जेम्प्ट सप्लाई मानेंगे। इसका मतलब ये हो गया कि वो एग्जेम्प्ट और टैक्सेबल दोनों सप्लाईज पे प्रोवाइड कर रहा है। जैसे ही वो एग्जेम्प्ट और टैक्सेबल दोनों सप्लाईज प्रोवाइड कर रहा है, उसके ऊपर सेक्शन सत्रह दो लग गया। अब सत्रह दो लगते ही रूल बयालीस और तैंतालीस लग गया। इनपुट टैक्स क्रेडिट को उसको प्रोपोर्शनेटली जितनी वो G T A services under reverse charge provide कर रहा है, इनपुट टैक्स क्रेडिट उसको प्रोपोर्शनेटली रिवर्स करना पड़ेगा।
अगला सवाल ये आता है कि इसका प्लेस ऑफ सप्लाई कैसे डिटरमाइन होगा। मान लीजिए मैं जीटीए हूं, मैं दिल्ली में हूं और एक लखनऊ की पार्टी को मैंने गुड्स ट्रांसपोर्ट किए और फॉरवर्ड रिवर्स चार्ज में बिल कर दिया। मैंने कहा भैया आप लखनऊ वाले व्यक्ति, आप अपने आप टैक्स पे करना और क्रेडिट ले लेना। अब जो उसने टैक्स पे करना है लखनऊ वाले ने, वो C G S T S G S T पे करना है या आई जी एस टी पे करना है, इसको डिटरमाइन करने के लिए प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमाइन करना पड़ेगा। प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमाइन करने के लिए दो बातें सोचनी पड़ेंगी कि भाई सप्लायर कहाँ है और रेसिपिएंट कहाँ है। सप्लायर दिल्ली में है, रेसिपिएंट यू पी में है, इंटर स्टेट सप्लाई होगी। इंटर स्टेट सप्लाई होते ही उसके ऊपर आई जी एस टी चार्ज होना है। अब जो रिवर्स चार्ज यू पी वाले ने पे करना है वो आई जी एस टी पे करना है, ना कि सी और एस पे करना है। अगला सवाल ये आता है कि रिपोर्टिंग कैसे होनी है। आखिरी सवाल कि जीटीए ने जो अपनी आउटवर्ड सप्लाई रिवर्स चार्ज में पे की है वो रिपोर्ट कैसे करनी है। तो क्या वो एग्जेम्प्ट सप्लाईज है जो टेबल आठ में आएंगी जीएसटीआर वन के, या एग्जेम्प्ट टैक्सेबल सप्लाईज है जो जीएसटीआर वन के फोर बी में आएंगी। हमारी अंडरस्टैंडिंग के अनुसार ये टैक्सेबल सप्लाईज हैं और फोर बी में आएंगी और अकॉर्डिंगली उसको थ्री बी में भी थ्री वन ए में रिपोर्ट करना होगा और अकॉर्डिंगली उसको प्रॉपर रिपोर्टिंग इस बात की पूरी करनी होगी। दोस्तों ये हमने कुछ क्वेश्चंस आपके लिए डिटरमाइन किए जीटीए के बारे में। I am quite hopeful कि आपके लिए ये वीडियो बहुत यूजफुल रहा होगा, आपके प्रैक्टिसेस में, आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए, आपकी जनरल ऑब्जर्वेशन के लिए यूजफुल रहा होगा। Thank you very much for watching our YouTube channel. Please इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you friends.